हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में Review करने वाले हैं 200 सीसी सेगमेंट के सबसे हॉटेस्ट बाइक के बारे में। यह है ऑल न्यू 2023 ktm duke 200। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस बाइक की 2023 latest on road price, mileage, features and top speed के बारे में। तो वीडियो को पूरा वॉच करिए। सबसे पहले मैं आपको इस बाइक की की दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरह की आपको इस बाइक की मिलती है, जिसके ऊपर आपको ktm की ब्रांडिंग मिल जाती है। जैसे ही आप इस बाइक की की को ऑन करते हो तो फ्रंट में आपको जो एलईडी डीआरएल लाइट देखने को मिलती है, ये ऑन हो जाती है। इसमें आपको हेलोजन हेडलाइट का सेटअप देखने को मिलता है। इंजन स्टार्ट होने के बाद में इसकी हेलोजन हेडलाइट ऑन हो जाती है। इसमें आप आफ्टर मार्केट एलईडी बल्ब भी इंस्टॉल करा सकते हो। यहाँ पर आपको एलईडी ब्लिंकर्स देखने को मिलते हैं, जिससे इस बाइक का जो लुक है काफ़ी अच्छा खासा निकल कर आता है। तो फ्रंट से आपको इस बाइक की जो प्रोफाइल है काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिल जाती है। सस्पेंशन के आपको दोनों तरफ रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। एंड इस बाइक के अंदर आपको ड्यूअल डिस्क आपको इस बाइक के अंदर मिल जाती है। इस बाइक के आपको जो अलॉय का कलर देखने को मिलता है, आपको ऑरेंज कलर के अलॉय व्हील आपको इस बाइक के अंदर मिल जाते हैं। इसके फ्रंट में आपको 300 सौ mm की डिस्क मिल जाती है। सस्पेंशन की बात करूँ तो इसमें आपको W P Apex U S D fork 43 mm diameter के सस्पेंशन मिल जाता है। ड्यूअल चैनल एबीएस आपको इस बाइक के अंदर मिलता है। बाइब्री के कैलिबर आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसके टायर साइज की बात करूँ तो एक सौ दस सत्रह सत्रह इंच के ट्यूबलेस टायर आपको इस बाइक की फ्रंट प्रोफाइल के अंदर मिल जाते हैं। इसकी साइड प्रोफाइल की बात करूँ तो आपको बड़ा सा पैनल देखने को मिलता है, जिसके ऊपर आपको duke 200 की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। ऑरेंज एंड ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन आपको इस बाइक के टैंक के ऊपर मिल जाता है, जिससे इस बाइक का जो लुक काफ़ी अच्छा खासा निकल कर आता है। साइड में आपको कूलेंट बॉक्स देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको ktm की ब्रांडिंग मिल जाती है। इंजन वगैरह ठंडा करने के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसके इंजन की बात करूँ तो इसमें आपको एक सौ निन्यानवे पॉइंट पाँच सीसी का single cylinder liquid cool engine मिल जाता है, जो जो 24.6 bhp की पावर जनरेट करता है, 19.30 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में आपको बाइक मिल जाती है। ड्यूअल चैनल एबीएस आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसकी वेट की बात करूँ तो 159 केजी का कर्वेट आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसके रियर में आपको W P Apex monoshock 10 step adjustable suspension मिल जाते हैं। साइड में आपको ब्रेक ऑयल मिल जाता है। पिलियन के लिए एडजस्टल फुटरेस्ट आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। रियर से इसकी प्रोफाइल जो आपको देखने को मिलती है, आपको मस्कुलर प्रोफाइल मिल जाती है। एंड इसके रियर में आपको 230 mm की डिस्क मिल जाती है। टायर अगर आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। इसके टायर साइज की बात करें तो 150, 60, 70 इंच के ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको टायर अगर देखने को मिल जाता है। इसके माइलेज की बात करूँ तो ये बाइक आपको 35 से 40 के एमपीएल का माइलेज इजीली निकाल कर देती है। इसके रियर प्रोफाइल की बात करूँ तो रियर में आपको एलईडी टेल लाइट का सेटअप देखने को मिलता है। पीछे से आपको कुछ इस तरीके की इस बाइक की प्रोफाइल दिखती है। यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के टू पीस ग्रेवरेल मिल जाता है, जिससे इस बाइक का लुक काफ़ी अच्छा खासा निकल करता है। एलईडी नॉन फ्लेक्सिबल ब्लिंकर्स आपको इस बाइक के अंदर मिलते हैं। यहाँ पर आपको रिफ्लेक्टर मिल जाता है। नीचे की तरफ आप नंबर प्लेट माउंट कर सकते हो। कुछ इस तरीके से दिखती है इस बाइक की ऑल ओवर साइड प्रोफाइल। तो काफ़ी मस्कुलर प्रोफाइल आपको duke 200 की देखने को मिल जाती है। इसके टैंक के ऊपर आपको ड्यूअल टोन कलर मिल जाता है। यहाँ पर आपको black colour and orange colour का कॉम्बिनेशन मिल जाता है। इसकी सीट हाइट की बात करूँ तो इसमें आपको आठ सौ बयासी एम एम की सीट हाइट मिल जाती है। स्प्लिट सीट का ऑप्शन आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। स्पोर्टीनेस के मामले में बाइक एक नंबर हो जाती है। एंड इस बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करूँ तो इसमें आप 13.4 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करूँ तो इसमें आपको डिजिटली इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलता है, जिसके अंदर आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको न्यूट्रल की लाइट मिल जाती है, आरपीएम की लाइट मिल जाती है, check engine light, low fuel warning, RPM graph, ABS light, service reminder, gear shift indicator, average fuel economic, real time mileage जैसे फीचर्स आपको इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर मिलते हैं। इसमें आपको मोड्स देखने को मिल जाते हैं, सर्विस ड्यू रिमाइंडर आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है, ट्रिप वन ट्रिप टू आपको इस बाइक के अंदर मिल जाते हैं। तो काफ़ी सारे फीचर्स आपको इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर मिल जाते हैं। इसकी Top Speed की बात करूँ तो 127 किलोमीटर पर आवर्स की Top Speed आपको इस बाइक की मिल जाती है। इस बाइक के अंदर आपको side stand engine cut off देखने को मिल जाता है, इंजन किल स्विच आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप इस बाइक को बंद कर सकते हो। ये फीचर्स आपको इस बाइक के अंदर मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइस की, तो एक लाख बानवे हज़ार तीन सौ चालीस रुपये आपको इस बाइक की एक्स शोरूम प्राइस मिल जाती है जयपुर सिटी के अंदर। यहीं On Road Price की बात करें तो दो लाख तेईस हज़ार सड़सठ रुपये की आपको बाइक ऑन रोड मिल जाती है जयपुर सिटी के अंदर। तो ये था इस बाइक के एक स्मॉल सा review. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे बाइक रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलते रहे।